Film maker Karan Johar ने ट्रोलर्स को मुंह तोड़ जवाब दिया है, जिन्होंने करण को शादी करके मां के टाइम पास के लिए बहू लाने को कहा था। करण ने कहा कि उनकी मां की लाइफ में किसी चीज़ की कमी नहीं है और ना ही उन्हें किसी की ज़रूरत है। करण आए दिन नेपोटिज्म और खुद की सेक्सुअलिटी की वजह से ट्रोलर्स के निशाने पर रहते हैं। वे हर बार ट्रोलर्स की बातों को नज़रअंदाज भी कर देते हैं, मगर इस बार वे जवाब देने से खुद को नहीं रोक पाए। हाल ही में करण ने सोशल मीडिया पर एक स्क्रीनशॉट शेयर किया। स्क्रीनशॉट में सबसे पहले ट्रोलर का कमेंट था, बहू ला दो माँ को, टाइम पास नहीं होता होगा। करण को यह बात बिल्कुल पसंद नहीं आई। उन्होंने लिखा, सभी क्रेजी ट्रोलर्स जो मेरी लाइफ की चॉइस को ट्रोल और अब्यूज़ करते हैं, उनमें से इस तरह का कमेंट बहुत ही ज़्यादा अपमानजनक लगा। सबसे पहले कोई भी बहू किसी सास के लिए टाइम पास नहीं होनी चाहिए। उसकी खुद की पहचान है, उसके पास अपनी पसंद से टाइम पास करने का हक होता है, वो चाहे पर्सनली हो या प्रोफेशनली। करण ने आगे बताया कि उनकी मां उनके बच्चों रूही और यश जौहर की परवरिश करने में बिजी है और उन्हें लाइफ में किसी बहू की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने आगे लिखा, उनकी ज़िंदगी हमें प्यार देने में पूरी होती है और हम भी उन्हें बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। साथ ही बहू लाना कोई विकल्प नहीं है। यह बात मैं उन लोगों को बता रहा हूँ जिन्हें मेरी पर्सनल लाइफ और रिलेशनशिप की परवाह है। करण ने आगे लिखा, मेरे बच्चे खुशनसीब हैं जिन्हें माँ मिली है और उन्हें गाइड करती है। अगर मुझे लाइफ में पार्टनर की ज़रूरत पड़ती है तो वह मैं अपने लिए करूँगा। मैं लाइफ से खालीपन को दूर करने के लिए शादी करूँगा, ना किसी और के लिए। मुझे सुनने के लिए शुक्रिया।